नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। हम अपने चैनल पर लगातार केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों के छुट्टी से संबंधित नियमावली को प्रकाशित एवं प्रसारित कर रहे हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे कि एक केंद्रीय कर्मचारी को कार्य से संबंधित बीमारी तथा चोट छुट्टी कैसे मिलती है, यानी ये छुट्टी, इस प्रकार की छुट्टी जो है एक केंद्रीय कर्मचारी को कब मिल सकती है। यह छुट्टी वह छुट्टी होती है जब किसी केंद्रीय कर्मचारी को अपने कार्यस्थल पर काम करते हुए कोई गंभीर बीमारी लग जाती है या कोई गंभीर चोट आ जाती है, तो उस कर्मचारी को कितनी छुट्टी मिलती है और वो किस आधार पर आपको छुट्टी मिलती है, इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें। और चर्चा करते हैं जो कार्य से संबंधित बीमारी तथा चोट चोट छुट्टी WRIIL आपको किस आधार पर मिलती है और कब कब आपको ये मिलती है। कुछ कर्मचारी ऐसे संस्थानों प्रस्थान प्रस्थान कुछ ऐसे डिपार्टमेंट और संस्थानों में काम करते हैं जिनमें रिस्क बना रहता है। रिस्क इस प्रकार से है, सपोज करो कुछ कर्मचारी जैसे कुछ फैक्ट्री हैं या इंडस्ट्रीज़ हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, या कुछ ऐसे हॉर्सेज हैं जिनमें हमेशा बीमारी का अथवा चोट का खतरा बना रहता है, तो वहाँ यदि आपको कार्यस्थल पर आप अपनी ड्यूटी करते हुए आपको चोट लग जाती है या कोई गंभीर बीमारी आपको लग जाती है तो उस दौरान आपको छुट्टी दी जाती है, तो उस छुट्टी को कार्य से संबंधित बीमारी अथवा चोट छुट्टी कहा जाता है। चलिए वीडियो को आगे शुरू करते हैं और जानते हैं ये छुट्टी कब से प्रभावी है। यह छुट्टी 11 दिसंबर 2018 से प्रभावी है और किसी सरकारी सेवक, चाहे वो स्थायी हो या अस्थायी हो, जो बीमारी या चोट से पीड़ित है, जो उसके कार्यालय में कार्य या कर्तव्यों को निर्वहन करते हुए या कर्तव्यों का पालन करते हुए हुई है या गंभीर हुई है या उससे उसकी कार्यालय की जो स्थिति के परिणाम स्वरूप है, को नियमावली जो केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों की जो छुट्टी से संबंधित नियमावली है उसके नियम 19 के उप नियम 1 में अंतर्विष्ट उपबंधों के अध्याधीन रहते हुए ऐसे प्राधिकारी को छुट्टियां प्रदान करने के लिए सक्षम है जिसमें कार्य से संबंधित बीमारी अथवा चोट छुट्टी प्रदान की जा सकती है। या यह छुट्टी जो कार्य से संबंधित बीमारी और चोट चोट छुट्टी है, यह 11 दिसंबर 2018 से प्रभावी है और कुछ गंभीर चोट लगने पर या गंभीर बीमारी लगने पर यह छुट्टी प्रदान की जाती है। WRIIL इस छुट्टी को WRIIL भी कहा जाता है, के कारण अस्पताल में भर्ती होने की संपूर्ण अवधि के दौरान सभी कर्मचारियों को पूर्ण वेतन एवं भत्ते दिए जाएंगे। अस्पताल में भर्ती की अवधि के बाद WRIIL नीचे दिए गए जो नियम है उसके मुताबिक आपको निर्धारित किया जाएगा। अस्पताल में भर्ती होने के बाद छः माह हेतु पूर्ण वेतन तथा भत्तों सहित आपको छुट्टी मिलेगी और उसके बाद आपको बारह माह के लिए केवल अर्ध वेतन छुट्टी आपको प्रदान की जाएगी, यानी कुल अठारह माह की आपको छुट्टी मिल सकती है यदि आपको कोई गंभीर बीमारी लग जाती है अपने कार्य स्थल पर काम करते हुए या आपको कोई गंभीर चोट आ जाती है। अर्धवेतन की जो बात की गई है, अर्धवेतन बारह माह की जो छुट्टी केवल अर्धवेतन की की गई है। अर्धवेतन की अवधि से संदर्भित दिनों की संख्या को छुट्टी के खाते से घटाते हुए पूर्ण वेतन में भी परिवर्तित किया जा सकता है। और बात करते हैं अगली शर्त की, उन व्यक्तियों की जिन पर कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 लागू होता है, उनको WRIIL के अधीन देय छुट्टी वेतन की राशि अधिनियम के अधीन देय क्षतिपूर्ति की राशि से घटाई जाएगी। उस अवधि के दौरान जिसके दौरान कर्मचारी W I R I I L पर है के लिए कोई भी अर्जित छुट्टी और अर्धवेतन छुट्टी जमा नहीं की जाएगी। यानी जब आपको इस छुट्टी पर भेजा जाता है या आप इस छुट्टी को लेते हो बीमारी या गंभीर चोट के दौरान, जब आप इस प्रकार की छुट्टी लेते हो तो उस पीरियड की जो 18 माह का आपका पीरियड रहेगा उसके दौरान आपको ना तो आपके खाते में ई एल यानी अर्जित अवकाश क्रेडिट होगा और ना ही एच पी एल जो अर्धवेतन अवकाश होता है वो आपके खाते में जमा नहीं होगा, क्रेडिट नहीं होगा। इस प्रकार इस छुट्टी के बारे में हमने चर्चा की। जो ये छुट्टी है जो संबंधित बीमारी, गंभीर बीमारी और चोट छुट्टी जो प्रदान की जाती है कर्मचारियों को कार्यस्थल पर काम करते वक्त यदि कोई चोट से ग्रसित हो जाता है या कोई गंभीर बीमारी से ग्रसित हो जाता है उसको इस प्रकार की छुट्टी ये ग्यारह दी जाती है और जो कि ये ग्यारह दिसंबर 2018 से ही प्रभावी है एक केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों के लिए। आज इस वीडियो में बस इतने ही चर्चा और मिलते हैं नई वीडियो में नई छुट्टी के नियम के साथ, नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।